नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, दिनांक 11 एक 2021 से एससीईआरटी द्वारा एक 30 दिवसीय कंप्यूटर लिटरेसी प्रोग्राम आयोजित किया जा रहा है, जिसमें शिक्षकों को प्रतिभाग करना है। हालांकि ये ट्रेनिंग आपकी ऑप्शनल है, किसी के लिए कंपलसरी नहीं है, लेकिन इस ट्रेनिंग में प्रतिभाग करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है और रजिस्ट्रेशन आपके बंद हो चुके हैं। लेकिन जिन शिक्षक साथियों ने इसमें रजिस्ट्रेशन किया है वो इस ट्रेनिंग में प्रतिभाग कर रहे हैं। हमारे बहुत सारे शिक्षक साथी हैं जो किसी कारणवश रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए और इसके साथ साथ कुछ शिक्षक साथी हमारे ऐसे भी हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन तो किया था लेकिन उनके आईडी और पासवर्ड जनरेट नहीं हो पाए। तो उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं इसकी, इसके सभी सेशन की वीडियो बनाऊंगा और आपको उपलब्ध कराऊंगा, क्योंकि ये ऑप्शनल ट्रेनिंग है तो आपको जरूरी नहीं है कि आप इसमें ज्वाइन ही करें, क्योंकि इसमें ना तो कोई सर्टिफिकेट मिलेगा और ना ही इसमें अटेंडेंस लगती है। तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आपको प्रत्येक सेशन की वीडियो उपलब्ध होगी और इसके साथ-साथ इसके अंदर प्रत्येक दिवस पर असाइनमेंट किए जाते हैं। असाइनमेंट की वीडियो भी आपको टाइम से ही उपलब्ध हो जाएगी। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम day two fundamental of computer के असाइनमेंट के बारे में देखेंगे कि आखिर इसके असाइनमेंट में कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं और क्या-क्या उनके उत्तर होंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथियों, आपने ट्रेनिंग में ज्वाइन नहीं किया कोई बात नहीं है, लेकिन आप अपनी ईमेल एड्रेस और अपने स्कूल नाम से इसका असाइनमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप असाइनमेंट को जरूर कीजिए। असाइनमेंट के लिए आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप अपना असाइनमेंट जमा कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन करता हूं। जैसे ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ओपन करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने होगा। ये मैंने असाइनमेंट आपका ओपन कर दिया है। तो ये आपका 30 day computer literacy workshop assessment आपके सामने है। तो इस लिंक पे हम क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने फॉर्म खुल के आ जाएगा। देखिए, ये हमारे सामने फॉर्म खुल के आ गया है, 30 day computer literacy workshop assessment day second assessment computer basics. सबसे पहले आपको यहां पर ईमेल एड्रेस लिखना है। मैं यहां पर कोई भी ईमेल एड्रेस लिख देता हूं, A B C at the rate Gmail dot com, यहाँ आप अपना ईमेल एड्रेस लिख दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट आता है नेम, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। मैं यहाँ पर अपना नाम लिख देता हूँ, ए बी सी मैंने नाम लिख दिया। उसके बाद डेजिग्नेशन आपको चूज करना है, तो मैं असिस्टेंट टीचर चूज कर लेता हूँ। उसके बाद स्कूल नेम, यहाँ पर भी मैं ए बी सी लिख देता हूँ, क्योंकि मैंने असेसमेंट दे चुका हूँ मैं, इसलिए मैं दोबारा नहीं करूँगा। उसके बाद ब्लॉक, ब्लॉक में भी हम ए बी सी टाइप कर देते हैं। डिस्ट्रिक्ट में भी हम ए बी सी टाइप कर देते हैं, ए बी सी। और उसके बाद यहाँ पर आपका व्हाट्सअप नंबर आपको लिखना है। मैं यहाँ पर एक व्हाट्सअप नंबर इस तरह से लिख देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, जो प्रश्न है ये आपका गलत टिक हो गया। अभी मैं देखता हूं क्या आंसर है इसका। कंप्यूटर शब्द किस भाषा के शब्द कंप्यूटर से बना है? जर्मन, लेटिन, रोमन और फ्रांसीसी। तो साथियों जो कंप्यूटर वर्ड है आपका, ये कंप्यूटर से बना है और कंप्यूटर आपका लेटिन भाषा का वर्ड है, तो इसका सही ऑप्शन हमसे क्लिक हुआ है। हालांकि ये बाई चांस क्लिक हुआ है, लेकिन ये लेटिन वर्ड आपका सही है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, कंप्यूटर मेमोरी में दर्ज किए जाने वाले डाटा या निर्देश को क्या कहा जाता है? जो कंप्यूटर की मेमोरी में आप दर्ज करते हैं किसी भी डाटा को या इंफॉर्मेशन को, तो उसके पास आपके चार ऑप्शन है, स्टोरेज, आउटपुट, इनपुट, इंफॉर्मेशन। तो कम जो आप दर्ज करते हैं किसी भी निर्देश या डाटा को, तो वो आप इनपुट के थ्रू करते हैं, उसको आप इनपुट कहते हैं डाटा या निर्देश को। मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा है क्वेश्चन, क्योंकि कंप्यूटर मेमोरी में दर्ज किया जा रहा है डाटा, तो इसका आंसर स्टोरेज भी होना चाहिए और दर्ज करने को इनपुट भी करते हैं। तो मैं इस पे इनपुट पे क्लिक करता हूं, हम इस पे इनपुट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका, कंप्यूटर में प्रोजेक्टर को जोड़ने के लिए किस पोर्ट का इस्तेमाल किया जाता है? Audio jack, HDMI port, VGA port, दो और तीन दोनों। तो आज के कंप्यूटर के सेकंड सेशन में आपको पोर्ट के बारे में बताया गया, इसके साथ साथ कंप्यूटर के विभिन्न हार्डवेयर को जोड़ना बताया गया, किस तरह से किस पोर्ट से किसको जोड़ते हैं, और इसमें प्रोजेक्टर को जोड़ना भी बताया गया था। मुझे याद है उसमें एक तो HDMI port के बारे में बताया गया था और इसके साथ साथ VGA port के बारे में बताया गया था। उसकी मैं मैंने वीडियो बना दी है, आप उस वीडियो को देख लीजिए, बहुत शानदार वीडियो है। तो इसमें आपका सेकंड और थर्ड दोनों ऑप्शन सही होंगे, इस पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, अंकगणित और तार्किक कार्य करता है। अंकगणित ऑप्शन है आपके पास control, arithmetic logic unit, storage और कैसे मेमोरी। तो जो अंकगणित, अंकगणित यानी कि अर्थमेटिक और तार्किक, तार्किक का मतलब लॉजिक, यानी अर्थमेटिक और लॉजिक का कार्य कौन करेगा? तो अर्थमेटिक और लॉजिक का कार्य तो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट ही करेगी। तो इसका आपका सेकंड ऑप्शन आपका सही होगा, सेकंड पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, कंप्यूटर के भौतिक भाग कहे जाते हैं, सॉफ्टवेयर, फर्मवेयर, हार्डवेयर, इनमें से कोई नहीं। भौतिक भाग से हमारा मतलब है जिस भाग को आप टच कर सकते हो, जिसको आप देख सकते हो। तो ऐसे भाग जिनको हम टच कर सकते हैं, जिनको हम देख सकते हैं, उनको कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर कहते हैं, नहीं हार्डवेयर कहते हैं उनको, सॉरी उनको हार्डवेयर कहते हैं। सॉफ्टवेयर से तो हमारा मतलब होता है जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं या आपकी इंफॉर्मेशन का एक इस इंफॉर्मेशन होते हैं, यानी कि प्रोग्रामिंग जो होती है वे आपकी सॉफ्टवेयर होती हैं। तो कंप्यूटर के भौतिक भाग आपके हार्डवेयर कहलाएंगे। तो इस पे आप हार्डवेयर पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न होगा आपके सामने, आप आज का सेशन आपको कैसा लगा? Excellent, very good, good, average और पुअर। तो मुझे तो एक्सीलेंट लगा क्योंकि मेरी वीडियो सही चल रही थी, लेकिन कुछ शिक्षक साथियों को अच्छा नहीं लगा, उनकी वीडियो नहीं चली नेटवर्क की प्रॉब्लम की वजह से। तो मैं तो यहाँ पर एक्सीलेंट भी लिखूंगा, आपको कैसा लगा इसको आप लिख लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास, क्या आप प्रशिक्षण में सीखी गई चीजों को अपने शिक्षण कार्यों में प्रयोग करेंगे? Yes, no, maybe, don't know. तो इसमें हम यस ही करेंगे, हम यूज करेंगे अगर हमें अच्छी चीज मिलेंगी। उसके बाद नेक्स्ट है आपका send me a copy of my response. तो send me a copy of my response पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद हम सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। देखते हैं हमारे किस तरह का आंसर हमें मिलता है। हम सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो उसके बाद हम एक्यूरेसी देखते हैं कितनी एक्यूरेसी हमारी है। व्यू एक्यूरेसी पे हम क्लिक करते हैं तो देखिए इसमें पहले का आंसर हमारा सही है, कंप्यूटर। लैटिन भाषा का कंप्यूटर मेमोरी दर्ज किए जाने डाटा निर्देश को इनपुट कहते हैं। कंप्यूटर से प्रोजेक्टर को जोड़ने वाले किस पोर्ट का इस्तेमाल करता है? टू और सेकंड दोनों। अर्थमेटिक लॉजिक पांचवा भी हमारा सही है, यानी कि हमारे सभी आंसर इसमें सही हैं। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। इसी तरह से मैं असेसमेंट की वीडियो आपको उपलब्ध कराता रहूंगा। इन वीडियो का मकसद मेरा यही है जिससे कि आप इस ट्रेनिंग के बारे में अच्छे से जान जाएं और जो शिक्षक साथी इस ट्रेनिंग को अटेंड नहीं कर पा रहे हैं उनको भी इस ट्रेनिंग के बारे में अच्छे से पता चल जाए। तो साथियों आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।